परिचाए हाशीश, मुझे जूस पीना पसंद है, क्योंकि ये ताकत देता है, जूस का स्वाद अच्छा होता है, और जब ये ठंडा हो, तो और भी अच्छा लगता है हाँ, तुम सही कह रहे हो पिरिंस, जरा ये बर्फ मुझे देना, मुझे अपनी गलास में एक दो और डालनी है हाँ, जरूर, आशीश, मैं तुम से कुछ पूछना चाहता हूँ हाँ, क्यों नहीं, पूछो बर्फ पिघल क्यों रही है और जब हम इसे जूस में डालते हैं, तब भी ये पिघल जाती है ऐसा क्यों? ठीक है, मैं तुम्हें बताता हूँ बर्फ का पिघलना उश्मा गतिकी का एक उधारन है ब्रहमाण में कुछ भी ठंडा नहीं है प्रहमाण की प्रतीक वस्तू अपने परिवीश में उश्मा का विकरण करती है विश्व के उतकरम माप में निरंतर बढ़ोतरी हो रही है इस उतकरम माप के कारण बर्फ पिघलती है अच्छा, अब मुझे अपने प्रश्न का उत्तर मिल गया इसके बारे में जानना अध्यंत रोजक है तो ठीक है, आओ, मैं तुम्हें इसके बारे में विस्तार से बताता हूँ उद्दिश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे उश्मा गतिकी को परिभाशित करना उश्मा गतिकी प्राक्रम की व्याख्या करना उर्जा की रुपांतरण की प्रणाली को समझना आंतरिक उर्जा की व्याख्या करना दाब आयतन कारे को समझना एंथालपी को परिभाशित करना विस्तीन वा गहन गुण धर्म में विभेत करना और उश्मा धारिता की गरना करना कैलोरी मिती के बारे में चानना डेल्टा ह वा डेल्टा ए के बीच संबंद का विशलेशन करना उश्म रसाइन के नियमों की व्याख्या करना बॉंड एंथालिपी को समझना स्वाता प्राक्रम को परिभाशित करना गिपस उर्जा की गरना करना उश्मा गतिकी विज्ञान की उस शाखा को उश्मा गतिकी कहते हैं जिसमें उश्मा और अन्य उर्जा की रूपों के साथ उनके मात्रात्मक संबंधों की चर्चा होती है उश्मा गतिकी मूल रूप से तीन आधार भूत समाने करणों पर आधारित है पहले नियम में ओर जाओं के विभिन स्वरूपों की समत्युलिता के बारे में बात की जाती है दूसरे नियम में रासायनिक परिवर्तन की दिशा के बारे में बात की जाती है तीसरे नियम में उश्मा उत्क्रम जैसे उश्मा गतिकी के मापधंडों का मुल्यांकन करने में सहायक है उश्मा गतिकी में प्रयुक्त आधार भूत शप्तावली निकाए प्रणाली की व्याख्या ब्रहमांड के उस भाग के रूप में की जाती है जिस पर खोज जारी है उधारन के लिए यदि हम पानी के गुण धर्मों पर तापमान के प्रभाव का अध्ययन कर रहे हैं तो प्रणाली के रूप में पानी लिया जाएगा परिवेश प्रणाली के अतरिक्त ब्रहमांड का भाग परिवेश के रूप में जाना जाता है उधारन के लिए यदि अभिक्रिया सम्मिश्रण एक बीकर में रखा जाता है तो ये प्रणाली बन जाता है और बीकर की दिवारें सीमा बनाती है और शेश सब कुछ परिवेश है प्रणाली को तीन वर्गों में रखा जा सकता है खुली प्रणाली, बंद प्रणाली और विलगिद प्रणाली खुली प्रणाली वो प्रणाली जो द्रविमान और उर्जा के परिवेश के साथ विन्माई कर सकती है उसे खुली प्रणाली कहते हैं बंद प्रणाली वो प्रणाली जो उर्जा का विनमय द्रवेमान के साथ नहीं बलकी परिवेश के साथ कर सकती है उसे बंद प्रणाली कहते हैं विल्गिद प्रणाली वो प्रणाली जो ना तो उड़जा का विनिमाई कर सकती है और ना ही द्रवेमान का परिवेश से उसे प्रतक भूत प्रणाली कहते हैं प्रणाली की दशा से अभिप्राय प्रणाली के अस्टित्र से है जबकि इसके स्थूल गुण धर्म निश्चित मान रखते हैं उधारन के लिए गैसी ये प्रणाली की दशा दाब, आयतन, तापमान और मात्रा से परिभाशित की जा सकती है इसके स्थूल गुण धर्म निश्चित हो जाने के बाद गुण धर्म स्वाता निश्चित मान प्राप्त कर लेते हैं जब अन्य स्थूल गुण धर्म नए मान प्राप्त करते हैं तब एक या अधिक स्थूल गुण धर्म प्रणाली की स्थिती में परिवर्तन लाते हैं। जब अन्ता क्रिया होने के बाद प्रणाली एक नई सामयावस्था बनाती है। जिसे प्रणाली की अंतिम दशा कहते हैं। निमनिलिकित वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। सम उश्मी प्राक्रम ये प्राक्रम स्थिर तापमान पर होता है। इस प्राक्रम में प्रणाली और परिवेश के बीच किसी उश्मा का इस्थानांतरण नहीं होता है। सम दाबी प्राक्रम ये प्राक्रम स्थिर दाप पर होता है। सम आयतनिक प्राक्रम ये प्राक्रम स्थिर आयतन पर होता है। उर्जा इस्थानांतरण प्रणाली प्रणाली और परिवेश के बीच उर्जा इस्थानांतरण की दो महिदपून विद्या हैं उश्मा यदि प्रणाली और परिवेश के उश्ममान में तापमान भिन्न है तो उर्जा का स्थनांतरण उश्मा की रूप में होता है यदि प्रणाली का तापमान अधिक है तो परिवेश में उर्जा का हिरास होता है यदि प्रणाली का तापमान परिवेश से कम है तो प्रणाली को परिवेश से उर्जा प्राप्त होती है उश्मा को क्यों से निरुपित किया जाता है? कारे यदि प्रणाली और परिवेश के दाब में भिनता है तो उर्जा का इस्थानांतरण कारी के रूप में हो सकता है आईए गैसी ये प्रणाली को लेते हैं जो एक सिलेंडर में चलन शील पिस्टन के साथ लगा हुआ है यदि प्रणाली का दाब उच्छ होगा तो पिस्टन तब तक ऊपर की ओर धकेला जाएगा जब तक की प्रणाली का दाब परिवेश के समान नहीं हो जाता यदि प्रणाली का दाब कम है तो पिस्टन नीचे की ओर तब तक दबाया जाएगा जब तक की प्रणाली का दाब परिवेश के समान नहीं हो जाता आंतरिक उर्जा आंतरिक उर्जा घटक कणों की गतिज और इस्तिदिज उर्जा से बनी होती है आंतरिक उर्जा हवस्था फलन है और आंतरिक उर्जा में तब परिवर्टन होता है जब उश्मा प्रणाली से परिवेश में या परिवेश से प्रणाली में इस्थानांत्रेथ होती है विलगिद प्रणाली की आंतरिक उर्जा इस्थिर रहती है किसी प्रणाली की आंतरी कूर्जा दो प्रकार से परिवर्तित हो सकती है उश्मा को प्रणाली में प्रवाहित होने दिया जाए या उश्मा को प्रणाली से बाहर जाने दिया जाए प्रणाली पर या प्रणाली द्वारा कारे किये जाने पर आंतरी कूर्जा में परिवर्थन इस प्रकार दिया जाता है देल्टा U बराबर Q प्लस W जहां Q प्रणाली को दी गई उश्मा है W प्रणाली पर किया गया कारे है उक्त संबन्द में उश्मा गतिकी का ये पहला नियम है दाब आयतन कारे गैस भरे एक सिलेंडर के बारे में विचार करें जिसमें घर्शन रहित पिस्तन लगा है यदि बाहरी दाब आंतरीक दाब से थोड़ा साभी कम होगा तो पिस्तन उपर की ओर तब तक जाएगा जब तक बाहरी दाप आंतरिक दाप के समान ना हो जाए यदि आयतन और सिलेंडर का अनुप्रस्त परिछेद क्रमशा V और A है तो प्रणाली द्वारा किया गया कारे बराबर P गुणा A गुणा L जो P गुणे डेल्टा V के बराबर है आदर्ष गैस का उद क्रमशा पीवी कारे आदर्ष गैस से भरे एक सिलेंडर जिसका आयतन V है इसके बारे में विचार करें जिस पर घर्षन रहीत पिस्टन लगा है और जिसका बाहरी दाप P है यदि दाप का अंतर अत्यंत सुक्ष्म है तो आयतन में वृद्धी भी अत्यंत सुक्ष्म होगी अब दाप आयतन कारे के कारण प्रणाली द्वारा किया गया कारे भी सुक्ष्म होगा इस तिर बाहरी दाप P पर एक आदर्श गैस का विस्तार V2 से V1 तक करने है तू किये गया कारे की कुल मात्रा को माइनस 2.303NRT लॉग P1 बटे P2 लिखा गया है एंथाल्पी एंथाल्पी अवस्था फ्लन का उप्योग इस्थिर दाप पर उश्मा परिवर्तन के मापन के लिए किया जाता है ह बराबर यू जमा पी वी और डेल्टा ह बराबर डेल्टा यू जमा पी डेल्टा वी जमा वी डेल्टा पी इस्थिर्दाप पर डेल्टा P बराबर 0 आता डेल्टा H बराबर डेल्टा U जमा P डेल्टा V इस समीकरण को निम्न रूप में भी लिखा जा सकता है डेल्टा H बराबर Q P डेल्टा U और डेल्टा H में निम्न संबंध है डेल्टा H बराबर डेल्टा U जमा डेल्टा NG RT जहां डेल्टा NG गैसिय गुडन फल के मूल की संख्या माइनस गैसिय अभीकारकों के मूल की संख्या है विस्तीन वा गहन गुणधर्म विस्तीन कगुणधर्म प्रणाली के वे गुण धर्म जो उसमें नहत द्रव की मात्रा पर आधरित होते हैं। उदारण, दाब, तापमान, घनत्व, विशिष्ट उश्मा, तरल्ता, प्रिष्ट तनाव आधी। उश्मा धारिता दो प्रकार की गुदी है। इस्थिर आयतन पर उश्मा धारिता और इस्थिर्दाप पर उश्मा धारिता। उश्मा धारिता एक विस्तिर्ण मात्रा है। ठोसों के लिए CP और CV परापर होते हैं। और गैसों के लिए CP और CV भिन्न होते हैं। उश्मा धारिता पदार्त की मात्रा के समानुपाती होती है। Q परापर CV गुने डेल्टा टी जहां डेल्टा टी परापर TF घटा टी आई। पदार्त की मोलर उश्मा धारिता पदार्त के एक मोल की उश्मा धारिता होती है। विश्मा धारिता उश्मा की वो मात्रा होती है जो पदार्त के एक यूनिट द्रव के ताप्मान को एक डिग्री सेलसियस बढ़ाने के लिए आवशक होती है। Q बराबर C गुणे M गुणे Δेल्टा T विशिष्ट उश्मा धारिता वा मोलर उश्मा धारिता गहन क्राशियां है कैलोरी मिती कैलोरी मिती एक प्रयोगात्मक तकनीक है जिसमें रासायनिक प्रतिक्रिया में मुग्द की गई या अफशोशित की गई उश्मा की मात्रा मापी जाती है ये प्राक्रम एक बर्तन में किया जाता है जिसे कैलोरी मीटर कहते हैं जो तरल की ग्यात मात्रा में निमज्जित होता है जिस तरल में कैलोरी मीटर निमज्जित है उसकी ऊश्मा धारिता तथा कैलोरी मीटर की ऊश्मा धारिता ग्यात होने पर हम तापमानों में हुए परिवर्तन का मापन करके प्रयुक्त ऊश्मा की मात्रा ग्यात कर सकते हैं Delta U Map वेरसाइनिक अभिक्रियाएं इस्तिर आहितन पर उश्मा अफ्शोशित होती हैं, बॉम्ब कैलोरी मीटर में मापी जाती हैं, एक स्टील का बर्तन ये सुनिश्चित करने के लिए पानी में डुबो दिया जाता है, कि परिवेश में उश्मा का हिरास ना हो, स्टील बॉम्ब में रखी शुद्ध डाई ऑक्सीजन में एक जोलनशील पदार्थ को जलाया जाता है, अभिक्रिया में निकली उश्मा को बॉम्ब के आसपास के पानी में इस्थानांत रिट किया जाता है, तथा इसके तापमान के निगरानी की जाती है, क्योंकि बॉम्ब केलोरी मीटर सील होता है, इसका आईतन परिवर्थित नहीं होता है, कोई कारे नहीं होता है, क्योंकि अभिक्रिया बॉम्ब केलोरी मीटर में इस्थिर आईतन पर होती है, पूर्ण अभी क्रिया द्वारा उतपादित केलोरी मीटर के तापमान में हुआ परिवर्तन QV में परिवर्तित हो जाता है Δेल्टा H मापन इस्थिर दाप पर उश्मा में परिवर्तन की माप केलोरी मीटर में की जा सकती है हम जानते हैं कि Δेल्टा H पराबर QP इस्थिर दाप पर अफशोशित या मुग्द की गई उश्मा को अभिक्रिया की उश्मा या अभिक्रिया की एंथालपी भी कहा जाता है एक ओश्मा क्षेपी अभिक्रिया में ओश्मा उत्पन्य होती है और प्रणाली परिवेश में ओश्मा मुक्द करती है अता QP रिरात्मक होगा और डिल्टा RHB रिरात्मक होगा इसी प्रकार ओश्मा शोशी अभिक्रिया में ओश्मा अफशोशित होती है और प्रणाली परिवेश से ओश्मा प्राप्त की जाती है अता QP रिरात्मक होगा और डिल्टा RHB रिरात्मक होगा डिल्टा H और डिल्टा E में संबंध एंथालिपी प्रणाली की आंतरिक उर्जा और PV उर्जा का योग होता है ये एक मातरात्मक गुन धर्म और अवस्था फलन भी है इसका गणितिये रूप से संबंध निम्न है ह बराबर ई जमा पीवी डेल्टा एच को प्रयोगात्मक रूप से निर्धारित किया जा सकता है डेल्टा एच बराबर एच दो घटा एच एक जो की हपी का योग माइनस हार का योग के बराबर है उश्मा क्षेपी अभिक्रिया में डेल्टा एच धनात्मक है उश्माक्शोशी अभिक्रिया में डेल्टा-H रनात्मक है डेल्टा-H निरुपित करता है कि अभिक्रिया में होने वाला उश्मा परिवर्तन इस्थिर्दापमान वा इस्थिर्दाप पर होता है प्रधिक्रिया के डेल्टा-H और डेल्टा-E में निम्न संबंध है इसे निम्न रूप में भी लिखा जा सकता है जहां डेल्टा एंजी गैस मूलों की संख्या में परिवर्तन है अभी क्रिया की उश्मा ये एंधल्पी परिवर्तन है जो अभी क्रिया के दोरान उस समय होता है जब अभी क्रिया अभी कारकों की उभूग की गई राशियां और बने हुए उत्पादों की राशियां संतुलित राहसाइनिक समिकरण के अनुरूप हों डेल्टा ह2 माइनस डेल्टा ह1 बराबर T2 घटा T1 गुने उत्पादों का CP गुने अभी कारकों का CP मानक अवस्था की स्थिती में व्यक्त की गई अभिक्रिया की एंधल्पी को मानक एंधल्पी अभिक्रिया कहते हैं उधारण, आएए डेल्टा H वा डेल्टा E के मध्धे संबंध का एक उधारण देखें, दी गई प्रतिक्रिया में एंथालिपी परिवर्तन डेल्टा H 298 केल्विन पर माइनस 92.38 किलो जूल है, 298 केल्विन पर डेल्टा E क्या है, आएए हल देखते हैं, दिया है डेल्टा H बराबर घटा 92.38 किलो जूल, डेल्टा NG बराबर 2 घटा एक जमा 3 बराबर घटा 2, आर बराबर 8A 314 गुणे 10 की घात घटा 3 किलो जूल परतिमोल परतिकेल्विन हम जानते हैं कि डेल्टा H बराबर डेल्टा E जमा डेल्टा NG RT, इसलिए डेल्टा E बराबर डेल्टा H घटा डेल्टा NG RT, अब हम समी करन में मान रखेंगे और गड़ना करेंगे, हमें डेल्टा E बराबर घटा 87.42 किलो जूल पराब्द होता है, इस प्रकार डेल्टा E का मान घटा 87.42 किलो जूल है, अभी क्रिया की एंधालबी के विभिन रूप, उत्पत्ती की एंधालबी, ये उश्मा परिवर्तन तब होता है, जब किसी यौगी का एक मोल उसके घटक तत्वों से प्राप्त किया जाता है, स्वातंत्र तत्वों की मानग एंधालबी शून ने ली जाती है, इसका मान यौगी की रासाइनिक स्थिर्ता का निर्धारण करता है, देहन की एंधालबी, ये उश्मा परिवर्तन तब होता है, जब किसी यौगी के एक मोल का वायु मंडल की ऑक्सीजन में पौन रूप से देहन हो जाता है, ये सदैव रनात्मक होता है, क्योंकि देहन की प्राक्रम उश्माक्षेपी होती है, विल्यन की एंधालबी, ये उश्मा परिवर्तन तब होता है, जब किसी पदार्थ का एक मोल विलायक की भारी मात्रा में विक्टिद होता है, ताकि और तनुकरण होने पर कोई भारी उश्मा परिवर्तन ना हो. जल्योजन की एंथालपी ये ओश्मा परिवर्तन तब होता है जब जलहीन पदार्थ का पून जल्योजन होता है जल्योजन ओश्माक्षेपी प्रक्रिया है क्योंकि इसमें जल के अणूँ और मद्धेवर्ती धातु आयन में आबंध होता है सनलयन की एंथालपी ये ठोस पदार्थ के एक मोल को गलनांग पर पून द्रव बनाने हे तू आवश्यक उश्मा परिवर्तन है वाश्पी करण की एंथालपी तरल पदार्थ के एक मोल को कौतनांग पर पून वाश्पु बनाने हे तू आवश्यक उश्मा परिवर्तन उदासीनी करण की एंथालपी ये वो उश्मा परिवर्तन है जब तनू विलियनों में एक ग्राम अम्ल का सम्तुल्ले तनू घोल द्वारा एक ग्राम ख्यार को उदासीन करता है हाइड्रोजनी करण की एंथालपी ये एंथालपी परिवर्तन तब होता है जब असंत्रिप्त कारबनी क्योगिक का एक मूल पून हाइड्रोजनी करित हो जाता है संक्रमण की एंथालपी ये उश्मा परिवर्थन तब होता है जब बदार्थ का एक मूल एक परानुवर्थी सौरूप से दूसरे में संक्रमित होता है उश्मा रसाइन के नियम लावोई सियर लेपलेस का नियम अभिक्रिया के दौरान होने वाला एंधालपी परिवर्थन जो परिमाण में बराबर हो लेकिन उद्ध क्रमी प्राक्रम में होने वाले एंधालपी परिवर्थन में इसका चिन्न विपरीथ हो हेस का नियम हेज का नियम ये कहता है कि प्राक्रम के दौरान एंथालपी परिवर्तन केवल आरंभिक और अंतिम अवस्था पर निर्भर होता है और उस मार्क से प्रभावित नहीं होता है जिस पर ये प्राक्रम किया गया हो हेस का नियम बहुत सी प्रतिक्रियाओं की एंथालपी की गणना करने में सहायक है, जो वहवाहारिक रूप से संभव नहीं है, जैसे संदचना की एंथालपी, संक्रमण की एंथालपी, जलियोजन की एंथालपी आदी. बॉंड एंथालपी जो आबंद उर्जा का होता है, लेकिन एक से अधिक आबंद वाले बहु परमानुकणू में शब्द आबंद वियोजन उर्जा का अर्थ आबंद उर्जा के समान नहीं होता है. आबंद उर्जा वो आसद मात्रा है जो किसी कैसी अणू में उस प्रकार के एक मोल के आबंद को तोड़ने के लिए आवश्यक होती है अभी कार्गों व उत्पादों की बॉंड उर्जा ग्यात होने पर अभी क्रिया की डेल्टा एच की गणना की जा सकती है स्वाता प्राक्रम वे भौदिक या रासायनिक प्राक्रम जो एक दिशा विशेश में दी गई अवस्थाओं में स्वयम अथ्वा समुचित प्रारंब के साथ होती है स्वाता प्राक्रम कहलाती है सभी प्राक्रितिक प्राक्रम स्वाता प्राक्रम होते है स्वाता प्राक्रम दिये गए अवस्थाओं में स्वाता प्राक्रम अपने प्राक्रम को प्रतिलोमेत नहीं कर सकता है इस ब्रहमांड में होने वाला कोई भी भौतिक या रासायनिक प्राक्रम तभी स्वाता हो सकता है जब वो ब्रहमांड के उत्क्रम माप में बढ़ोतरी के लिए उत्तरदाई हो किसी प्राक्रम के स्वाता होने के लिए आवशक है कि डेल्टा एस प्रहमांड शून से अधिक होना चाहिए यदि डेल्टा एस योग बराबर शून तब ये सामय अवस्था में है गिप्स उर्जा वो उर्जा जो विशिष्ट अवस्थाओं में प्रणाली से निशुलक उपलप्त है और जो प्योगी कारियों में स्तेमाल की जा सकती है गिप्स उर्जा कहलाती है प्रणाली से संबंद संपूर्ण उर्जा का एक भाग रेंडम उर्जा होता है जो कारे में रूपान तरणिये नहीं है गिप्स उर्जा को निम्न प्रकार व्यक्त किया जा सकता है G बराबर H घटा T S गिप्स उर्जा अवस्था फलन है और इसकी काई जूल प्रतिमोल है प्राकरम के दोरान गिप्स उर्जा में परिवर्थन G तो घटा G एक दोरा दिया जाता है जो डेल्टा H घटा T डेल्टा S के पराबर है प्रणाली का गिप्स उर्जा परिवर्थन दिये गए संबंध द्वारा डेल्टा S योग से संबंधित है प्रणाली का डेल्टा G बराबर माइनस T डेल्टा S योग विशेश अवस्था में प्रणाली का गिप्स उर्जा परिवर्थन उप्योगी कारे को निरूपित करता है जो प्रणाली से पीवी कारे के अलावा प्राप्पे हो मानक गिप्स उर्जा निर्माण मानक अवस्था में अपने घटक तत्वों से योगी के एक मोल के निर्माण की दोरान आने वाली मुक्द उर्जा परिवर्थन मुक्द तत्वों का डेल्टा GF0 उनकी मानक अवस्था पर शूनने लिया जाता है मानक उर्जा परिवर्थन अविकार को वा उत्पादों का मानक मुक्द उर्जाओं से निम्न रूप में संबंदित होता है डेल्टा G knot बरावर उत्पादों का डेल्टा GF0 का योग माइनस अविकार कों का डेल्टा GF0 का उयोग डेल्टा जी नॉट अभिक्रिया के डेल्टा एच नॉट और डेल्टा एस नॉट से निम्नानुसार संबंदित है डेल्टा जी नॉट परावर डेल्टा एच नॉट माइनस ती डेल्टा एस नॉट डेल्टा जी नौट सामेस्थरंग से निम्नानुसार सम्मदित है डेल्टा जी नौट वरापर घटा दो दशमलव 303 आठी लोग के क्या आप जानते हैं शब्द एंट्रॉपी की खोज जर्मन भौतिक शास्त्री रुडोल्फ क्लॉसिस द्वारा 1865 में की गई थी उर्जा के अपवैईत होने के बाद इसे फिर से इस्तिमाल नहीं किया जा सकता है जैसे हम बर्फ पिखलने के बाद फिर से इगलू नहीं बना सकते तापमान निकायों के बीच आंतरिक उर्जा प्रवा की दिशा बताता है और उन निकायों के बीच औसद गतिज उर्जा परगमन को संकेति करती है ताप ये उर्जा परमानों किया हनु किस्तर पर वास्तों में गतिज उर्जा का एक प्रकार है जितना अधिक इन कड़ों की गती होगी, उतनी ही अधिक ताप ये उर्जा होगी साहरांश आईए हमने जो कुछ भी सीखा है उसे संख्षेप में तोहराएं विज्ञान की वो शाखा जो उश्मा और उर्जा के अन्य प्रकारों के साथ उनके मातरात्मक संबंदों पर चर्चा करती है उसे उश्मा गतिकी कहते हैं वो प्रणाली जो उर्जा का विनमेत्र विमान के साथ ना करके परिवेश के साथ लेकिन कर सकती है उसे बंद प्रणाली कहते हैं। यदि प्रणाली और परिवेश के तापमानों में भिनता है तो उर्जा का आदान प्रदान उश्मा के रूप में होता है। यदि दाप में भिनता है तो प्रणाली और परिवेश के बीच उर्जा का आदान प्रदान कारे के रूप में हो सकता है. आंतरी कूर्जा घटक कड़ों की गतिजूर्जा और इस्तिदिज उर्जा से बनी होती है. आंतरी कूर्जा अवस्था फलन होती है. प्रणाली के वे कुण धर्म जो उसमें निहित द्रवे की मातरा से स्वातंत्र होते हैं गहन कुण धर्म कहे जाते हैं पदार्थ के एक नमूने की उश्मा धारिता, उश्मा की वो मातरा है जो तापमान को एक डिग्री सेलसियस बढ़ाने के लिए हावश्यक होती है गेलोरी मिती एक प्रयोगात्मक तक्नीक है जिसमें रासाइनिक प्रतिक्रिया में मुक्त की गई या अफशोशित की गई उश्मा की मात्रा मापी जाती है वो उजा जो विशिष्ट दशा में प्रणाली से नेशल को उप्लब्ध होती है और जिसका इस्तेमाल उप्योगी कारियों में किया जा सकता है गिप्स उजा कहलाती है